हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। SAINIK SCHOOL CHITTORGARH से शिक्षक भर्ती का एडवर्टीजमेंट जारी किया गया है, जहां सभी राज्यों के कैंडिडेट बिल्कुल आवेदन कर सकते हैं। सैलरी 45,000 टीजीटी टीचर्स की रहेगी, साथ में फ्री रेजिडेंस और फूड की सुविधा जो है अवेलेबल होगी। सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे, SAINIK SCHOOL CHITTORGARH। यहाँ पर आप लोगों को दिखाई देगा रिक्रूटमेंट फॉर वेरियस पोस्ट, इस पर आप क्लिक करेंगे तो ये 13 पेजेस की जो है पीडीएफ फाइल है। कैसे अप्लाई करना है, एज क्या कह रहे हैं, सब्जेक्ट क्या है, ये सारी चीजें आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो ध्यान से देखिए, अंत तक वीडियो के बने रहें। जो भी कैंडिडेट अप्लाई करने के इच्छुक हैं, कोई एग्जाम नहीं होगा, केवल वॉक इन इंटरव्यू के लिए आप लोगों को दिए गए date और टाइम पर पहुंचना है। 13 अप्रैल 2024 से जो है ये विज्ञापन जारी किया गया है, SAINIK SCHOOL CHITTORGARH, Bhilwara road, Chittorgarh, Rajasthan से। अब देखिए यहाँ लिखा है this is not a central and state government job, ना तो ये स्टेट गवर्नमेंट job है ना ही सेंट्रल job है, ठीक है। न्यूज़पेपर में भी जो है पब्लिश किया गया है 13 टू 19 अप्रैल 2024 तक। Name of post and category, number of vacancies, age limit, qualification क्या मांग रहे हैं और क्या पे करेंगे, ये सारी चीजें यहाँ मिलेगी। सबसे पहले ऑन रेगुलर बेसिस पर जो vacancy है क्वार्टर मास्टर की है, अनरिजर्व कैटेगरी की एक vacancy है, 18 से 50 साल उम्र है, बीए या बीकॉम आपका 50% मार्क्स में होना चाहिए, 5 साल का आपका जो है वो अनुभव होना चाहिए, यूडीसी स्टोर्स में हो सकता है या क्वार्टर मास्टर में हो सकता है, ठीक है। बाकी एक्स सर्विसमैन जो है उनके लिए भी है। आ, तो यहाँ पर जो कैंडिडेट अप्लाई करना चाहेंगे तो 5 साल का अनुभव यहाँ पर मांगा गया है। क्वालिफिकेशन ज्यादा नहीं मांग रहे हैं, केवल बीए या बीकॉम। क्या पे करेंगे तो लेवल 5 के अकॉर्डिंग 29,200 एज पर 7 सीपीसी ये आपको पे करेंगे। बाकी जो है रहना और खाना ये सारी चीजें तो है ही फ्री, ठीक है। डिजायरेबल में जो है वो जरूरी नहीं है जो भी कुछ मांग रहे हैं। एसेंशियल जो है वो आप देखें, कंपलसरी यानी कि ये तो आपके पास होना ही चाहिए। उसके बाद कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पर 1 ईयर पीरियड के लिए सबसे पहले कंप्यूटर साइंस की vacancy है टीजीटी में अनरिजर्व कैटेगरी की। सैलरी काफी अच्छी दे रहे हैं, पर मंथ 45,000। एक vacancy है, 21 से लेकर 35 वर्ष तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन 50% मार्क्स के साथ में बीई या बीटेक कंप्यूटर साइंस में, कंप्यूटर इंजीनियरिंग में या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में, इलेक्ट्रॉनिक्स या इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन या फिर इसके इक्विवेलेंट, इसके इक्विवेलेंट भी, इसके समकक्ष भी अगर आपके पास कोई योग्यता है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। 50% मार्क्स के साथ में अगर एमसीए या एमएससी या कंप्यूटर साइंस इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या मास्टर इन IT या इसके समकक्ष भी किया है तो बिल्कुल आप अप्लाई कर सकते हैं। बीएससी एमएससी कंप्यूटर साइंस से किया है या एमएससी मैथमेटिक्स से 50 प्रतिशत मार्क्स के साथ में किया है, ठीक है, और कंप्यूटर का कोई डिग्री या डिप्लोमा है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। बहुत सारे ऑप्शन हैं। ओवरऑल अगर मैं बात कहूं तो आपने अगर ग्रेजुएशन किया है या मास्टर डिग्री किया है कंप्यूटर साइंस से या फिर किसी भी सब्जेक्ट से किया है और साथ में आपके पास डिप्लोमा या डिग्री है कंप्यूटर साइंस का, तो आप बिल्कुल यहाँ पर एलिजिबल हैं, क्योंकि यहाँ पर जो है इसके समकक्ष कोई योग्यता जब मांगते हैं, इसका मतलब जैसे देखिए post graduate diploma in computer application, ठीक है, तो इस तरीके से। टीजीटी साइंस की दो vacancy है अनरिजर्व कैटेगरी की, 21 से 35 वर्ष उम्र है, इसमें भी 45,000 पर मंथ सैलरी रहेगी। 50% मार्क्स ग्रेजुएशन में साइंस में and any one subject physics या केमिस्ट्री आपने पढ़ा हो, साथ में बीएड होना चाहिए, ठीक है। सीटेट क्वालिफाई होना चाहिए, सीटेट paper टू मांगते हैं टीजीटी के लिए। मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन रहेगा इंग्लिश, तो इंग्लिश में ही पढ़ाना होगा। टीजीटी इंग्लिश की vacancy है, तो ग्रेजुएशन के साथ में बीएड और सीटेट। उसके बाद देखें वार्ड बॉय की vacancy है जिसमें तीन अनरिजर्व कैटेगरी है, एक ओबीसी कैटेगरी है। 18 से 50 वर्ष उम्र है इसके अंतर्गत। क्वालिफिकेशन ज्यादा नहीं मांगते हैं वार्ड बॉय के लिए, मैट्रिकुलेशन होना चाहिए इसके समकक्ष, यानी ट्वेल्थ भी हो सकता है, ग्रेजुएशन, आगे जो है और भी क्वालिफिकेशन हो सकती है। मिनिमम जो है वो मैट्रिकुलेशन होना चाहिए, ठीक है। इंग्लिश और हिंदी जो है वो आपको आनी चाहिए। Candidate with experience as hostel warden, hostel warden के तौर पर आपने कहीं काम भी किया हो, 16,500 पर मंथ सैलरी रहेगी। जनरल एम्प्लॉय आया की vacancy है जिसमें केवल फीमेल कैंडिडेट के लिए है और इसमें 13,500 सैलरी है। मैट्रिकुलेशन पास मांगा गया है, 18 से 50 वर्ष उम्र है और दो अनरिजर्व कैटेगरी की यहाँ पर vacancy है। अब देखिए यहाँ पर वॉक इन इंटरव्यू के लिए आप लोगों को कब जाना है। क्वार्टर मास्टर जो कि रेगुलर बेस पर रहेगी, नंबर ऑफ vacancy एक ही है, 9 मई 2024 को होगा। क्या रेडी करके जाना है आप लोगों को, तो ये भी दिया हुआ है। 9 मई 2024 को साढ़े सात बजे पहुँचना है। TGT science, English, computer science, इसके लिए 6 मई 2024 को जाना है साढ़े सात बजे। वार्ड बॉय और जनरल एम्प्लॉय आया फीमेल, इसको जाना है 8 मई 2024, ठीक है। उसके बाद term and condition of service, तो ये पीडीएफ फाइल जो है वो आप पढ़ लेंगे आराम से। जो भी महत्वपूर्ण चीज होंगी वो मैं आप लोगों को बता देती हूँ।
कैसे अप्लाई करना है ये देख लेते हैं। Procedure to apply for the post, format of application form ये दिया हुआ है। तो कैंडिडेट को जो है एप्लीकेशन फॉर्म प्रिंट करवाना है, डाउनलोड करना है, उसके बाद प्रिंट निकलवाना है, उसे फिल करना है, ब्लू पेन से फिल करना है ब्लॉक कैपिटल लेटर में, ठीक है। बाकी जो है अपना बर्थ सर्टिफिकेट, आधार कार्ड, अगर एक्स सर्विसमैन है discharge book, S C S T OBC candidate है तो कास्ट सर्टिफिकेट, मैरिज सर्टिफिकेट अगर है जो भी मैरिड हैं, और एजुकेशन डॉक्यूमेंट, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट अगर है तो, बाकी कंपलसरी तो नहीं है लेकिन अगर है जिसमें मांगा गया है उसमें तो चाहिए ही। और certificate of course, application form अगर एनसीसी सर्टिफिकेट है तो। तो इनकी जो है फोटोकॉपी आपको लेनी है और सेल्फ अटेस्टेड करनी है, यानी खुद के साइन करने हैं नीचे। डिमांड ड्राफ्ट भी बनेगा 500 रुपीज का SAINIK SCHOOL CHITTORGARH के नाम से, और बस आपको भेज देना है। अब जो है प्रोसेस क्या रहेगी यहाँ पर सिलेक्शन की, सबसे पहले डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, जिनके डॉक्यूमेंट सही पाए जाएँगे तो नेक्स्ट जो है क्वार्टर मास्टर जो कि रेगुलर बेसिस पर है और वार्ड बॉय, इनके लिए पहले जो है रिटन test होगा, उसके बाद स्किल प्रोफिशिएंसी test रहेगा। TGT science, English, computer science के लिए रिटन test होगा 100 मार्क्स का। General knowledge, general English 15-15 marks की पूछी जाएगी, बेसिक मैथ्स पूछी जाएगी 10 मार्क्स की, और आपका सब्जेक्ट पूछा जाएगा, ठीक है, 60 मार्क्स का। फिर क्लास डेमो होगा और इसमें जो है इसको भी इन्होंने डिवाइड कर दिया है। चेकिंग ऑफ क्लास अरेंजमेंट, कैसे जो है आप क्लास अरेंजमेंट करेंगे ये देखा जाएगा, 2 मार्क्स का। लेसन प्लान जो है वो कैसे तैयार होगा, ये बीएड में आपने सब किया ही है, ठीक है। उसके बाद जो है मेथोडोलॉजी जो है वो आपकी क्या रहेगी, training aids and their use क्या जो है वो आप यूज कर रहे हैं, चॉक बोर्ड, स्मार्ट बोर्ड कैसे जो है यूज कर रहे हैं, ठीक है, ये सारी चीजें देखी जाएगी। Expression, class activity, subject matter क्या है, क्वेश्चन आंसर कैसे जो है वो आपने बच्चों से पूछे, ठीक है, स्टूडेंट्स को कैसे मोटिवेशन दिया आपने, कॉन्फिडेंस आपका देखा जाएगा। तो ये सारी चीजें रहेंगी, ये 100 मार्क्स का रहेगा। नेक्स्ट जो है वो रहेगा इंटरव्यू, यानी कि बहुत अच्छे तरीके से जो है ये सारी चीजें चेक करेंगे, उसके बाद ही जो है यहाँ पर सिलेक्शन रहेगा। 45,000 जो है वो सैलरी यहाँ पर ये देने वाले हैं जब इतने स्टेप से आप गुजरेंगे। इंटरव्यू के लिए जो है ये क्या पूछेंगे तो आप तैयार करके जाएँगे, general knowledge and current affair, subject knowledge, Knowledge of CBSE examination by laws, क्या नियम है सैनिक स्कूल के, तो इसके लिए तो जैसे ही ऑफिशियल वेबसाइट पर आते हैं तो सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट का जो होम पेज है इसे थोड़ा सा आप पढ़ लेंगे, ठीक है। पूछा जा सकता है कि सैनिक स्कूल जो है वो कब से स्टार्ट है, SAINIK SCHOOL CHITTORGARH के बारे में आप क्या जानते हैं, तो ये यहाँ पर आपको दिखा मिलेगा, यहाँ लिखा हुआ this school was established on seven August 1961, इस तरीके से जो है इसको पढ़ लेना है, ठीक है। तो लिंक आप लोगों को शेयर कर दिया जाएगा, आराम से पढ़ेंगे, उसके बाद ही जो है आगे आप बढ़ें। लास्ट में आप देखेंगे फॉर्म, ये फॉर्म है और यहाँ पर फोटोग्राफ के लिए भी लिख रहे हैं कि white shirt and blue background, ठीक है, ये आप ध्यान में रखें। तो vacancy काफी अच्छी है, जित-, जितने भी सब्जेक्ट हैं, जो भी है पोस्ट, क्योंकि हर स्टूडेंट्स के लिए तो एक ही पोस्ट काफी होती है, यदि उसका सिलेक्शन हो जाता है काफी अच्छी सैलरी के साथ में आप लोगों को इतने अच्छे स्कूल में पढ़ाने का मौका मिलेगा। इसका अनुभव ही जो है भविष्य में आप लोगों के काम आएगा। तो चलिए ऐसे ही vacancy के साथ मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.